हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपना YouTube channel Rk study पे। मैं हूं रविंद्र कुमार। गाइज आप सभी के लिए DBMS का MCQ क्वेश्चन लेकर आ चुके हैं, तो सभी लोग एक बार Live जुड़ जाएंगे तो फिर कुछ हम बातें भी बताने वाले हैं, तो ध्यान से सुन लीजिएगा सभी लोग। फटाफट से जितने लोग अभी ज्वाइन हुए हैं सभी लोग एक बार सेशंस को शेयर कर देंगे, तो फिर हम लोग क्लास को स्टार्ट करेंगे। गाइज आप सभी को पता है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो आठ सितंबर से है, तो आपके पास टाइम बचा नहीं है, मान सकते हैं पाँच छः दिन है, ठीक है आपके पास। तो पाँच दिन मन से पढ़ लीजिए, इसके बाद फिर तो आपको एग्ज़ाम ही देना है, ठीक है, चाहे जैसे भी, लेकिन देना पड़ेगा। सो गाइस यहाँ पे आप सभी को बताना चाहते हैं कि आज का हमारा जो टॉपिक है MY SQL से है, because हमने SQL से बहुत सारे क्वेश्चन कराए हैं, दो तीन दिन लगातार कराए थे, तो आपने पढ़ा होगा। बट आज फिर से MY SQL से स्टार्ट कर रहे हैं और हमारा जो DBMS मैंने शुरू तक जो है इसके बीच में जो भी हम लोग का है वो सारे के सारे हम लोग करेंगे इसके बीच में, ठीक है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इससे रिलेटेड आपको वीडियो इस चैनल पर मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और गाइज यहाँ पे आप सभी लोग को जैसे फ्री Pdf के लिए हमारे टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, इसकी Pdf आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, तो आप लोग teligram join kar लीजिए। हमने ऑलरेडी सभी सब्जेक्ट का जितने भी यहाँ पे सब्जेक्ट आपको दिख रहे हैं सारे के सारे टेलीग्राम पे हमने अपलोड कर दिया है, तो आप सभी लोग teligram join kar लीजिए। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, यहाँ पे आपका Rk Study 2.0 भी सर्च करेंगे तो मिल जाएगा, ठीक है। किसी को कुछ पर्सनल प्रॉब्लम है तो हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो कर लेंगे, वहाँ पे आप कुछ भी प्रॉब्लम बताएंगे तो आपके सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। और गाइस यहाँ पे आप सभी के लिए एक बात बता देना चाहते हैं कि आपका जो एग्ज़ाम है, अभी कह रहे थे ना कि आपके इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने वाले हैं, तो ध्यान से सुन लीजिएगा। आपके जो एग्ज़ाम है DBMS का, यानी database management system का, 4th semester के कोई भी ब्रांच CS या IT, तो गाइस सभी के लिए बता दे रहे हैं कि ये आपके जो पांच टॉपिक है यहाँ से आपके सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। और यहीं से सारे के सारे क्वेश्चन आपके बनेंगे, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। MCQ fundamental of DBMS, DBMS के अंतर्गत में जितने फंडामेंटल हैं इनके सारे के सारे बताएंगे हम इसमें। फर्स्ट में आपको क्लियर कराएंगे और सेकेंड में क्लियर कराएंगे SQL MCQ, ठीक है, और SQL server DBMS MCQ, ये सेकेंड और थर्ड में कवर कराएंगे। PL SQL and Oracle DBMS, ठीक है, ये कवर कराएंगे आपके चौथे में, और जो पांचवा है वो MY SQL DBMS, ठीक है, यानी MY SQL से कवर कराएंगे। तो गाइज आज हम लोग कहाँ से पढ़ने वाले, पीछे से पढ़ने वाले, यानी MY SQL से, ठीक है। सबसे पहले आज हम लोग ये कवर करेंगे, इसके बाद PL SQL cover करेंगे, फिर थ्री में SQL server DBMS, फिर स्ट्रक्चर क्यूरी, इसके बाद फिर MCQ fundamental of DBMS, ठीक है, DBMS के अंतर्गत में जितने भी आते हैं। तो आपने समझ गया होगा कॉन्टेक्स्ट क्या क्या आपके आने वाले हैं, I hope, ठीक है। तो आज का जो टॉपिक है हमारा वो है हमारा क्या, MY SQL, ठीक है। तो MY SQL में हम लोग देखिए सबसे पहले तीन सेट है आपका बीस बीस का, जिसमें हम लोग की सबसे पहले MY SQL जो क्लाइंट होते हैं इनमें तीन टाइप के हमको पढ़ने का मिलेगा। एक my MySQL client data type, ठीक है, MY SQL data type और MY SQL access privilege, ठीक है। तो इसमें हम लोग बीस बीस का सेट है, ठीक है। तो आप आज आपके साठ क्वेश्चन होंगे इसमें, तो याद रखिएगा। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे MY SQL client से, ठीक है। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे डाटा MY SQL data type से, इसके बाद फिर एक्सेस प्रिविलेज से, ठीक है, MY SQL का। तो ये तीन टॉपिक में आपका MY SQL ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। साठ क्वेश्चन आपके होंगे, इससे ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से नहीं पूछे जाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी का। तो गाइज पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है और आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। देखिए क्वेश्चन आप समझते चलेंगे और आंसर देते चलेंगे, ठीक है। आपको इंग्लिश हम हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिखा देंगे, ठीक है। तो आप लोग दोनों में पढ़ के और क्वेश्चन जवाब दीजिएगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन कह रहा है, ध्यान से पढ़िएगा कि the S Q the My S Q L option execute a query without having to actually enter the client interface. Option देख लीजिएगा, यहाँ पे दिया गया है स्मॉल ई, कैपिटल ई, फिर सी, फिर दिया गया है कैपिटल यू, ठीक है। एक बार हिंदी आप पढ़ लेंगे, इसके बाद सभी लोग जवाब देंगे यहाँ पे, ठीक है। देखिए हिंदी में क्या कह रहा है कि जो हमारा MY SQL है, MY SQL विकल्प, यहाँ पे स्थान है आपका खाली स्थान, फिर वास्तव में क्लाइंट इंटरफेस में प्रवेश किए बिना, किसी क्लाइंट में इंटरफेस में, ठीक है, प्रवेश किए बिना एक क्वेरी निष्पादित करती है। वो क्वेरी कौन सा है आप सभी को बताना है। यहाँ पे आपके सबसे पहले बताना है कि स्मॉल ई है या फिर कैपिटल ई है या फिर सी है या फिर यू, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा कि हमारा यहाँ पे क्या होता है, स्मॉल ई, क्या होता है, स्मॉल ई, ठीक है। यानी the MY SQL option यहाँ पे क्या हो जाएगा, ई, ठीक है। Executed a query without having to actually enter the client interface. तो इस बात को सभी लोग याद रखिएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका ए राइट हो जाएगा, ठीक है। ये बस केवल आपको देखना है, ठीक है। एग्जाम में अगर इस टाइप के क्वेश्चन आ गए तो आपको सिंपली करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो बस देखते रहिए, ठीक है, और समझते रहिए। गाइज अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आया है और आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। दूसरा क्वेश्चन, the MySQL option, यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन कह रहा है कि the MySQL option cause MySQL to ignore all delete and update query in which the where clause in optimize. यहाँ पे कहा जा रहा है, हिंदी में ध्यान से पढ़ लीजिएगा फिर सभी लोग जवाब देंगे, ठीक है। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि MySQL विकल्प स्थान है फिर के कारण MySQL उन सभी डिलीट और अपडेट प्रश्नों को अनदेखा कर देता है जिन्हें वेयर क्लॉज को ऑप्टिमाइज किया जाता है। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लीजिएगा फिर सभी लोग ध्यान में रखेंगे, ठीक है। देख लीजिए क्वेश्चन यहाँ पे है आपका, ऑप्शन वही है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। MySQL विकल्प जो हमारा MySQL होता है उसके लिए कह रहा है कि MySQL उन सभी डिलीट और अपडेट प्रश्नों को अनदेखा कर देता है जिन्हें वेयर क्लॉज को ऑप्टिमाइज किया जाता है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन होगा आप सभी को बताना है।
तो गाइज यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा कि हमारा जो कैपिटल ई होता है, कौन सा होता है, कैपिटल ई, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, कैपिटल ई भरा जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका बी राइट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कैपिटल ई भरा जाएगा, ठीक है। बस आप इसको देखते जाइए, आपको उतना समझ में नहीं आ रहा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आपको देखते रहना है। इससे क्या होगा कि अगर इस टाइप के क्वेश्चन अगर आ जाते हैं आपके एग्जाम में तो कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी लगाने में, ठीक है। चलिए आपको हिंदी में भी क्वेश्चन दिखा दे रहे हैं, इसलिए आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन चलते हैं। तो गाइज अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है जो तीसरा है, और आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। The MySQL option यहाँ पे फिर वही दिया गया है, ठीक है। थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, ऑप्शन आपको दिख जाए, हाँ ओके। चलिए अब यहाँ पे पढ़ते हैं कि the MySQL option enable data compression when communicating between the client and the server. आप सभी को यहाँ पे बताना है, देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, फटाफट से सभी लोग पढ़ेंगे क्वेश्चन। देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है यहाँ पे कि MySQL विकल्प क्लाइंट और सर्वर के बीच संचार करते समय, यानी क्लाइंट और सर्वर के बीच जब संचार करते हैं तो उसके समय डेटा संडी-, डेटा संपीड़न को समझ, समझ बनाता है, डेटा संपीड़न को समझ बनाता है। कौन इसमें भराएगा ऑप्शन याद रख लीजिएगा। यहाँ पे सभी लोग फटाफट से कमेंट करके बताएंगे तीसरा का आंसर कौन सा हो सकता है। तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी करेक्ट है, ठीक है। यहाँ पे जो सी है ये हमारा क्लाइंट और जो हमारा क्लाइंट और सर्वर है, ठीक है, इनके बीच संपीड़ता को यानी कम्युनिकेटिंग को बनाए रखता है, ठीक है, कम्युनिकेशन को बनाए रखता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आया है और आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि the MySQL command, यहाँ पे खाली स्थान है, इसके बाद कह रहा है कि डिस्प्ले और list of all running MySQL server, ठीक है, डिमोंग प्रोसेस। तो यहाँ पे आप सभी को बताना है। देखिए हिंदी में एक बार क्वेश्चन देख लेंगे फिर आप सभी लोगों को समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि MySQL command में यहाँ पे स्पेस है, सभी चल रहे MySQL server domain प्रक्रिया की एक सूची प्रदर्शित करता है। क्या सूची प्रदर्शित करता है? यहाँ पे हिंदी में देखिए दिया गया डेमो लिस्ट, प्रोसेस लिस्ट या डेम प्रोसेस या लिस्ट प्रोसेस। फटाफट से आप सभी को कमेंट करके बताना है, आपको इंग्लिश में दिखा दे रहे हैं, क्वेश्चन आप समझ गए होंगे, ठीक है। The MySQL command यहाँ पे स्पेस है, फिर डिस्प्ले और लिस्ट ऑफ और running MySQL server daemon process. तो यहाँ पे आप सभी लोग याद रख लीजिएगा, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो प्रोसेस लिस्ट दिया गया है ये ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका बी राइट आंसर है।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है और आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। देखिए यहाँ पे आप सोचेंगे अभी क्वेश्चन आपको दिमाग पे बैठ जाए, याद हो जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि आपने पढ़ा ही नहीं है अच्छे से। तो यहाँ पे गाइज यहाँ पे देखिए क्वेश्चन आपको पढ़ना है और सिंपल यहाँ पे द है, फिर स्पेस भरना है यहाँ पे command combination the task create out by the command flush table and flush log. तो यहाँ पे देखिए ये कहा जा रहा है, हिंदी में ध्यान से पढ़ लीजिएगा फिर सभी लोग जवाब देंगे। यहाँ पे कहा जा रहा है कि ज-, जब कमांड फ्लश टेबल और फ्लश लॉग कमांड द्वारा किए गए कार्यों को जोड़ती है, रिफ्रेश, फ्लश, रिसेट या फलसहाल यहाँ पे दिया गया है, इंग्लिश में देख लीजिएगा। क्वेश्चन आपने समझ लिया होगा। कह रहा है कि जो हमारा कमांड फ्लश टेबल है और फ्लश लॉग जो कमांड है इसके द्वारा कार्यों को जोड़ती है, तो कौन से कार्यों को जोड़ती है आप सभी लोग को यहाँ पे बताना है। ऑप्शन यहाँ पे दिया गया आपका रिफ्रेश, फ्लश, रिसेट या फ्लश सेल्स। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा सब फटाफट से कमेंट करके बताएंगे। तो गाइज यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा कि हमारा जो रिफ्रेश होता है, ठीक है, ये करके एक्चुअली रखता है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए आपका करेक्ट हो जाएगा। गाइज अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे आया है और सातवां नंबर, आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। The MySQL command, फिर स्पेस है यहाँ पे, output various server statistics such as up time, total queries executed, open table, average queries per second and running threads. तो यहाँ पे आप सभी लोग को बताना है इस क्वेश्चन का आंसर। क्वेश्चन कह रहा है आपका कि MySQL command विभिन्न सर्वर आंकड़े जैसे ऑप्टिमाइज, ऑप्टिमाइम कुल, अ, क्यूरी, निष्पादित ओपन टेबल, औसत क्यूरी प्रति सेकंड और रनिंग थ्रेडर्स को आउटपुट करता है। सांख्यिकी सर्वर स्थिति सभी फटाफट से आप सभी को बताना है कि इनमें से कौन सा सही हो जाएगा, या डी आपका दिया गया स्थिति। क्वेश्चन आप समझ गए होंगे। यहाँ पे देखिए ऑप्शन में दिया गया statistics, server states, all states या स्टेट्स। तो आप सभी लोग यहाँ पे याद रख लीजिएगा ओनली स्टेट होगा, यहाँ पे क्या होगा, स्टेटस होगा ओनली, ठीक है, स्टेट नहीं स्टेटस होगा यहाँ पे, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है और आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। द यहाँ पे स्पेस है, client is use to exporting existing table data table structure और both from MySQL server. फटाफट से यहाँ पे कमेंट करके बताएंगे। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है आप सभी का, हिंदी में पढ़ लीजिएगा कि क्लाइंट का उपयोग मौजूद तालिका डेटा, तालिका संरचना या दोनों को MySQL server से निर्यात करने के लिए किया जाता है। क्वेश्चन एक बार फिर से, क्लाइंट का उपयोग मौजूद तालिका डेटा, तालिका संरचना या दोनों MySQL server से निर्यात करने के लिए किया जाता है। पहला ऑप्शन दिया गया है MySQL export, MySQL dump, MySQL show या MySQL लिम्पोर्ट। तो फटाफट से कमेंट कर बताएंगे कि इनमें से कौन सा सही हो जाएगा। आठवां नंबर का क्वेश्चन पढ़ लीजिए और सभी लोग जवाब देंगे यहाँ पे कौन सा सही हो जाएगा। क्लाइंट का उपयोग मौजूद तालिका डेटा जो हमारा होता है, तालिका संरचना या दोनों हमको MySQL server से निर्यात करने के लिए किया जाता है। तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा इस बात को, जो हमारा MySQL dump होता है ये करता है, ठीक है। तो सभी लोग याद रखेंगे क्या, MySQL, ठीक है, डंप, D U M P. तो ये ऑप्शन सभी लोग याद रखेंगे, ये आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है गाइस यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नौ, the utility offer a convergent mean means for determining, uh, determining which database table and column existing on a given data server. कहा जा रहा है, यहाँ पे ध्यान से क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा फिर सभी लोग जवाब देंगे यहाँ पे, ठीक है। देखिए कहा जा रहा है कि उपयोगिता यह निर्धारित करने के लिए एक सु-, सुविधाजनक साधन प्रदान करती है कि किसी दिए गए डेटाबेस सर्वर पर कौन सा डेटाबेस टेबल और कॉलम मौजूद है। कौन सा करता है यहाँ पे, कौन सा निर्धारित करता है, आप सभी लोग को बताना है। तो यहाँ पे वही दिया गया है option MySQL export, dump, show या इंपोर्ट। फटाफट से कमेंट करके बताएंगे कि इनमें से कौन सा सही हो जाएगा। जब हम किसी उपयोगिता को निर्धारित करने के लिए एक सुविधाजनक साधन प्रदान करते हैं, जब किसी यदि डेटाबेस सर्वर पर कोई डेटाबेस टेबल और कॉलम मौजूद होता है, कोई भी डेटाबेस पे क्या क्या मौजूद होता है, डेटाबेस टेबल और कॉलम मौजूद होता है, ठीक है। तो किसका यूज करते हैं फटाफट से कमेंट करके बता देंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे हम लोग किसका यूज करते हैं यार गाइज, यहाँ पे सभी लोग याद रखिए MySQL शो, ठीक है, MySQL शो, ठीक है। यहाँ पे जहाँ पे शो हो जाएगा वहाँ पे ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है और आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। देखिए लिखा गया है कि उपयोगिता एक सीमांकित टेक्स्ट फाइल से डेटाबेस में डेटा का आयात करने के लिए एक सुविधाजनक साधन प्रदान करती है। उपयोगी, उपयोगिता एक सीमांकित टेक्स्ट फाइल से डेटा में डेटा को आयात करने के लिए एक सुविधाजनक साधन प्रदान करती है। वो MySQL export है या MySQL dump है या MySQL show है या MySQL import है। तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे कि इनमें से कौन सा सही हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा कि किसी भी उपयोगिता एवं सीमांकित टेक्स्ट फाइल में डेटाबेस में डेटा को आयात करने के लिए एक सुविधाजनक जो साधन हमको प्रदान होती है उसको हमको क्या कहते हैं, MySQL import, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे D दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो गया, ठीक है। यहाँ पे जो इंग्लिश में क्वेश्चन देखना चाहते हो तो देख सकते हैं, यहाँ पे वही क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, अपना पढ़ लेंगे।
तो गाइज अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपके स्क्रीन पे है इलेवन नंबर का, the utility allow use to check my I S A M table indicate for corporations and repair them is necessary. फटाफट से यहाँ पे आंसर करेंगे सभी लोग, पहले हिंदी में क्वेश्चन समझ लेंगे, इसके बाद सभी लोग आंसर करेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि उपयोगिता हमें माई I S A M तालिका की जांच करने की अनुमति देती है जो भ्रष्टाचार के लिए अंकित करती है, यानी गलत चीज़ों के लिए अंकित करती है, और यदि आवश्यक हो तो उन्हें ठीक करती है। तो यहाँ पे आपका दिया गया है माई I S A M या my I S M C H K या I S I S A M C H E C K या फिर my I S A M check. तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इनमें से कौन सा सही हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा कि माई I S A M तालिका की जांच करने की अनुमति है जो भ्रष्टाचार के लिए अंकित करती है, यदि आवश्यक हो तो उन्हें ठीक करती है। ये हमारा my I S A M C H K, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आप लोग बी याद रख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। उपयोगिता उपयोगकर्ता को जांच के लिए साधन प्रदान करती है और यदि आवश्यक हो तो MySQL सर्वर डोमेन के चलते के दौरान तो दूषित तालिकाओं की, ठीक है, दूषित तालिकाओं की मरम्मत करता है। तो आप सभी को बताना है कि इनमें से कौन सा सही होगा, ऐसा कौन सा है। उपयोग, एक बार क्वेश्चन देख लीजिएगा इंग्लिश में, फिर अरे हिंदी में, फिर आपको इंग्लिश में दिखाएंगे। उपयोगिता उपयोगकर्ताओं को जांच के लिए साधन प्रदान करती है और यदि आवश्यक हो तो MySQL सर्वर डोमेन के चलते चलने के दौरान तो दूसरी तालिकाओं के मरम्मत कराती है। तो यहाँ पे इंग्लिश में आप क्वेश्चन पढ़ लेंगे, ऑप्शन आपका वही है, ठीक है। The utility offer use to means for checking and if necessary repairing corporate table while MySQL server domain is running. तो आप लोग फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इनमें से कौन सा सही हो जाएगा। तो गाइस सभी लोग ट्वेल्व का याद रख लीजिएगा, MySQL चेक जो है ये हमारा ऑप्शन नंबर करेक्ट है, ठीक है, MySQL चेक, तो ऑप्शन नंबर आपका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, आप सभी लोग पढ़ेंगे जवाब देंगे। कनेक्शन विकल्प का संक्षिप्त रूप है जो नामांकित पाइप को निर्देशित करता है जिसका उपयोग सर्वर से कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। कनेक्शन विकल्प का संक्षिप्त रूप है जो नामांकित पाइप को निर्देशित करता है जिसका उपयोग सर्वर से कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। इंग्लिश में एक बार पढ़ लीजिएगा, फिर सभी लोग जवाब देंगे यहाँ पे। Is the uh, short form of connection option that specifies the named pic which will be used to connect to the server. तो इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा, यू एस सी डब्ल्यू। तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इनमें से कौन सा सही हो जाएगा।
तो गाइज यहाँ पे सभी लोग याद रखिएगा, यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, डब्लू हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डब्लू। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका जितना लोग डी दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। गाइज अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। यहाँ पे देखिए कह रहा है कि the MySQL option cause MySQL to display all query result in a vertical format. तो फटाफट से यहाँ पे कमेंट करके बताएंगे। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, सभी लोग पढ़ लेंगे। क्वेश्चन आपका ट्वेंटी कह रहा है कि MySQL विकल्प MySQL को सभी क्वेरी परिणामों को लंबवत प्रारूप में प्रदर्शित करने का कारण बनता है, वो इनमें से कौन सा कारण है आप सभी को बताना है। ठीक है, तो स्मॉल ई या कैपिटल ई या सी या डी, तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे कि the MySQL option cause MySQL to display all query result in a vertical format. तो यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा कैपिटल ई का यूज करते हैं, तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। हमारा यहाँ पे जो क्लाइंट से रिलेटेड क्वेश्चन था ख़त्म हो चुका है, अब क्लाइंट से अब हटेंगे, दूसरा जो सेट है उसको करेंगे।
गाइज एक सेट खत्म हो गया, अब दूसरा सेट स्टार्ट किए हैं। जो दूसरा सेट आपका है वो MySQL data type से है। ठीक है, तो इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनेंगे ट्वेंटी, तो उसमें हम लोग पढ़ेंगे। तो पहला क्वेश्चन यहाँ से है, which of the following is the standard format the MySQL display date value. यहाँ पे कहा जा रहा है, ध्यान से क्वेश्चन समझ लीजिएगा, इसके बाद सभी लोग जवाब देंगे। देखिए क्वेश्चन कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है आपका कि निम्न में से कौन सा मानक प्रारूप है जो MySQL date मान प्रदर्शित करता है। क्वेश्चन एक बार फिर से, निम्न में से कौन सा मानक प्रारूप है जो MySQL date मान प्रदर्शित करता है? पहले ईयर, फिर मंथ, फिर डेट, या पहले डेट फिर मंथ फिर ईयर, या फिर आपको यहाँ पे दिया गया है ईयर मंथ डेट या मंथ डेट ईयर। तो आप सभी को बताना है कि इनमें से कौन सा सही हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा, ठीक है। अगर MySQL display date value पूछा जाए तो सबसे पहले ईयर होता है, फिर मंथ होता है, फिर डेट होता है। ठीक है, आप सभी को ये बात पता होगा कि पहले ईयर मंथ फिर डेट। आप जैसे कि आपका MySQL क्या है, आपका कोई डाटा है, डाटाबेस को मतलब स्टोर करने की चीज़ें हैं, तो यहाँ पे जैसे कि अगर डेट की बात करें तो हम लोग इसी तरह से जैसे मोबाइल में भी देखते हैं तो इस तरह से हमको दिखता है, पहले ईयर फिर मंथ, या फिर किसी फॉर्म को हम लोग भरते हैं तो सबसे पहले ऐसे ही दिखता है। ठीक है, तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे एक करेक्ट है।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। द स्पेस है data type is responsible for sorting a combination of date and time information. Question ध्यान से समझ लीजिएगा क्या कह रहा है, इसके बाद सभी लोग जवाब देंगे। ठीक है, देखिए क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि खाली स्थान पहले दिया है, डेटा प्रकार दिनांक और समय जानकारी के संयोग को छांटने के लिए जिम्मेदार है।
डेटा प्रकार जो हमारा है दिनांक और समय की जानकारी के संयोग को छांटने के लिए जिम्मेदार होता है। यहाँ पे दिनांक दिया गया है, समय दिया गया है, दिनांक समय दिया गया है, टाइम स्पेंड दिया गया है। तो सभी लोग फटाफट से यहाँ पे कमेंट करेंगे। इंग्लिश में क्वेश्चन देख लीजिएगा कि the data type is a response for sorting a combination of date and time information. तो फटाफट से बताएंगे डेट होगा, टाइम होगा, या डेट टाइम हो गया, या टाइम स्टैम्प हो गया। तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे दूसरे का कौन सा सही हो सकता है। तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा डेट और टाइम दोनों रिस्पॉन्स होंगे, ठीक है। डेट एंड टाइम की बात करें, ठीक है, इन दोनों की कॉम्बिनेशंस की बात करें तो रिस्पॉन्स कौन होगा, दोनों होगा, क्योंकि डेट और टाइम अलग-अलग है तो ये दोनों रिस्पॉन्स हो गए। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। तीसरा नंबर का the data type is sorry the data type in MySQL support a sync up range of minus one twenty eight to one two seven and unsync up range zero to two five five. तो यहाँ पे आप सभी को बताना है कि इसका कौन सा होगा, एंट का, स्माइलिंट का, या फिर मेडुलिमिंट का, या फिर टैनिंट का। तो आप सभी लोग फटाफट से कमेंट करके बताएंगे कि इनमें से कौन सा सही हो जाएगा। ध्यान से क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, फिर सभी लोग जवाब देंगे। देखिए कह रहा है कि MySQL में डेटा प्रकार यहाँ पे दिया गया है माइनस वन हंड्रेड ट्वेंटी एट से लेकर वन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन तक दिया गया है। यहाँ पे श्रेणी फिर दूसरा दिया गया है जीरो से लेके टू फाइव फाइव, ठीक है। तो इनका समर्थन करता है, पूछ रहा है इसमें से कौन समर्थन करता है। MySQL यहाँ पे data type in MySQL support sync up के लिए रेंज दिया गया है और ये अनसिंगअप के लिए रेंज दिया गया है। तो कौन सपोर्ट करता है यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे गाइस सभी लोग याद रख लीजिएगा, यहाँ पे आपका जो ये टीनी इंटर आपका है टीनी इंट, ठीक है, ये आपका सपोर्ट करता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे D सभी लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और पांचवा सभी लोग जवाब देंगे। जब MySQL data प्रकार में विशेष निर्देश किया जाता है, यहाँ पे देखिए स्पेस है, ठीक है, जब MySQL data प्रकार में विशेष निर्देश किया जाता है तो यह सुनिश्चित करता है कि कॉलम डिफ़ॉल्ट वर्ड सेट का उपयोग करता है। तो यहाँ पे आप सभी लोग बताना है, क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ लीजिएगा कि जब MySQL data प्रकार में विशेष निर्देश किया जाता है तो यह सुनिश्चित करता है कि कॉलम डिफ़ॉल्ट वर्ड सेट का उपयोग करता है। इंग्लिश में देख लीजिएगा, यहाँ पे कहा जा रहा है कि when the attribute is specify in the MySQL data type ensure the column use the default character set. तो यहाँ पे पहला दिया गया डिफ़ॉल्ट होगा, इंडेक्स होगा, नेशनल या नल होगा। तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे पांचवा का आंसर क्या होगा।
तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा, यहाँ हमारा नेशनल क्या होगा, नेशनल, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ हमारा क्या हो जाएगा, नेशनल हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन छठा नंबर आप सभी के सामने है और आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। यहाँ पे लिखा गया है कि the attributes in the MySQL data type has the ability to assign unique integer identify to the new inserted row. तो यहाँ पे आप सभी को बताना है कि इनमें से कौन सा हो जाएगा। क्वेश्चन ध्यान से समझ लीजिएगा हिंदी में, इसके बाद सभी लोग जवाब देंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि MySQL data प्रकार से विशेष विशेषता में नई सम्मिलित पंक्तियाँ के लिए अद्वितीय पूर्णांक पहचानकर्ता निर्दिष्ट करने की क्षमता है, कौन सा क्या होता है, आप सभी को यहाँ पे बताना है। MySQL data प्रकार में विशेष, ठीक है, यहाँ पे विशेष में नई सम्मिलित पंक्तियाँ के लिए पूछा जा रहा है। अद्वितीय पूर्णांक पहचान निर्देश करने की क्षमता क्या होता है, आप सभी को बताना है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे कि पहला कह रहा है कि इंटर्समेंट, ऑटो इंटर्समेंट या फिर यूनिक, यूनिक इंटीजर। तो आप सभी को बताना है कि इनमें से कौन सा सही हो जाएगा। फटाफट से कमेंट करके बताएंगे। तो यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा ऑटो इंक्रीमेंट, ठीक है, ऑटो इंक्रीमेंट यहाँ पे होगा, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका बी करेक्ट हो जाएगा। गाइज अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। The attributes use in MySQL data type is offered and aid in the database compatibility. तो आप सभी को यहाँ पे बताना है। देखिए क्वेश्चन ध्यान से सभी लोग समझ लेंगे, फिर सभी लोग जवाब देंगे। क्वेश्चन यहाँ पे आप सभी का कह रहा है कि MySQL data प्रकार में उपयोग की जाने वाली विशेषता को डेटाबेस संगत में सहायक के रूप में पेश किया जाता है। जब MySQL data प्रकार में उपयोग की जाने वाली विशेषता को डेटाबेस संगत से में सहायता के रूप में पेश किया जाता है, वो क्या कहलाता है, आप सभी को यहाँ पे बताना है। नाइन नंबर का, तो यहाँ पे पहला आपका दिया है डिफ़ॉल्ट, इंडेक्स, नेशनल और नल। तो आप सभी लोग को यहाँ पे फटाफट से कमेंट करके बताएंगे कि क्या हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा, जो हमारे यहाँ पे नेशनल जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यानी the national attributes use in the MySQL data type in afford and add in the database compatibility, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी करेक्ट हो जाएगा। गाइस अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। The is the data type of MySQL that support a maximum length of 255 character. यहाँ पे आप सभी को बताना है, क्वेश्चन ध्यान से समझ लीजिएगा, इसके बाद सभी लोग जवाब देंगे। क्वेश्चन कह रहा है कि MySQL का डेटा प्रकार है जो अधिकतम 255 यानी वर्डों का समर्थन करता है। 255 वर्डों का समर्थन करता है। MySQL का डेटा प्रकार है जो अधिकतम 255 वर्डों का समर्थन करता है। तो आप सभी को यहाँ पे बताना है कि वो टेक्स्ट है या टीनी टेक्स्ट है या फिर करेक्टर है या टीनी करेक्टर है। तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे 15 नंबर का कि इनमें से कौन सा सही हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पे सभी याद रख लीजिएगा, जो हमारा ये टीनी टेक्स्ट है ये हमारा मैक्सिमम लेंथ ऑफ 255 करेक्टर, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट हो जाएगा। गाइज आज का ये लास्ट क्वेश्चन रहेगा, बिकॉज हमने पूरा क्वेश्चन देख लिया, ठीक है। आपके लिए जो इम्पोर्टेंट था वही हम बता रहे हैं, बाकी बात जितने भी क्वेश्चन थे वो इसमें से नहीं आएंगे। जितने भी इसमें आने थे आपके जो तीन ठो टॉपिक हमने बताए थे, बीस बीस का सेट था, बट उसमें जितने भी इंपॉर्टेंट थे वही हम बता रहे हैं, बाकी बात चीज़ें नहीं आएंगी। तो ये आपका लास्ट है क्वेश्चन और इसका आंसर सभी लोग देकर जाएंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन जितने क्वेश्चन आने वाले थे वही हमने यहाँ पे बताए हैं आप सभी का, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि the store in the MySQL database in use to assign privilege to user on a per database basis. तो यहाँ पे जैसे कि फर्स्ट दिया गया user table, host table, DB table या टेबल प्रीवी टेबल। तो आप सभी को बताना है कि इनमें से कौन सा हो जाएगा। क्वेश्चन में ध्यान से समझ लीजिएगा, फिर सभी लोग जवाब देंगे। कह रहा है कि MySQL डेटाबेस में संग्रहित, जैसे MySQL में जो डेटाबेस हमारा संग्रहित होता है उसका उपयोग उपयोगकर्ता को प्रति डेटाबेस के आधार पर विशेष अधिकार प्रदान करने के लिए किया जाता है। अगर किसी को प्रत्येक एक एक डेटाबेस को देना है तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपका जैसे दिया गया है यूजर टेबल के या फिर होस्ट टेबल का, डीबी टेबल का या टेबल प्रिमिटिव टेबल का। तो आप सभी लोग बताएंगे इनमें से कौन सा सही होगा। फटाफट से कमेंट करेंगे इस क्वेश्चन का आंसर। तो गाइज यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा डीबी टेबल होगा। क्या होगा? डीबी टेबल, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी आपका राइट है। इससे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे हमने बता दिए, इससे ज़्यादा, इससे SQL MySQL से इससे ज़्यादा क्वेश्चन आपके नहीं आएंगे, ठीक है। तो आई होप कि वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई होगी तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। क्लास में जुड़ने के लिए सभी को धन्यवाद।